इंदौर में बढ़ते कोरोना संक्रमण की श्रृंखला को तोड़ने के लिए क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी की सलाह पर सरकार ने इंदौर में 60 घंटे के लॉकडाउन को 19 अप्रैल की सुबह 6 बजे तक बढ़ा दिया। इंदौर शहर के अलावा राऊ महू में भी 19 अप्रैल सुबह 6 बजे तक लॉकडाउन रहेगा। शुक्रवार को फिर इंदौर में 312 नए संक्रमित मिले थे। लॉकडाउन के पहले दिन आज सख्ती नजर आई, लेकिन रंजित हनुमान मंदिर के बाहर दर्शन करने लोग आज भी पहुंचे। इससे पहले मुख्यमंत्री ने शनिवार दोपहर क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी की बैठक में सदस्यों से बात की थी। सभी सदस्यों ने लॉकडाउन को बढ़ाने का सुझाव दिया था। इंदौर कलेक्टर ने भी इस बात की पुष्टि की है। कलेक्टर मनीष सिंह ने स्पष्ट किया है कि इसके लिए जो भी गाइडलाइन रहेगी वो जल्द जारी कर दी जाएगी। सब्जी, दूध और राशन के लिए कुछ रियायत दी जाएगी, लेकिन मेडिकल की दुकानें लॉकडाउन से प्रभावित नहीं होंगी। इससे पहले पूर्व सांसद कृष्ण कुमारी मोघे ने कहा कि मुख्यमंत्री से बात की है। श्रृंखला तोड़ने के लिए 19 अप्रैल तक लॉकडाउन बढ़ाने का सुझाव हमने ही दिया था। ये आग्रह भी किया कि सुबह 7 से 10 बजे तक सब्जी, दूध, राशन और मेडिकल शॉप खुली रखें। 4 से 5 दिन तक लॉकडाउन को और बढ़ाया जाए, इस पर सभी की सहमति है, क्योंकि ये शहर हित में है। ऑक्सीजन की कमी को लेकर कहा कि सप्लाई में किसी प्रकार से कमी नहीं रहेगी, ऑक्सीजन की सप्लाई लगातार जारी रहेगी। इंदौर कलेक्टर ने कहा कि लॉकडाउन को आगे बढ़ाया जा रहा है। इस दौरान अनिवार्य सेवा, राशन दुकान, दवा दुकान, पेट्रोल पंप, एटीएम, दूध व फल व सब्जी की दुकान सुबह नौ से सुबह नौ बजे तक चालू रह सकती हैं। औद्योगिक गतिविधियों को पूरी छूट रहेगी। यहां से माल का और श्रमिक आदि का आना जाना रहेगा। परीक्षाओं और टीकाकरण के लिए आने जाने में छूट रहेगी। लॉकडाउन के पहले दिन शनिवार को दो बजे पुलिस ने प्रमुख चौराहों पर बैरिकेड लगाकर पूछताछ शुरू की। इस दौरान बेवजह घूमने वालों को वापस लौटा दिया। कुछ वाहन चालकों पर सख्ती भी की गई। कई जगह लोगों से उठक बैठक लगवाई तो कई जगह गाड़ियों की हवा निकाली। धार रोड स्थित चंदननगर चौराहे पर पुलिस ने बैरिकेड लगाकर लोगों से पूछताछ की। पुलिस को देखकर कई वाहन चालक दूर से ही गाड़ी पलट कर भाग गए। कुछ लोगों से उचित कारण नहीं होने के कारण पुलिस ने उल्टे पैर लौट जाने को कहा। इधर लापरे भीरू चौराहे पर भी पुलिस मुस्तैद दिखी। जहां शहर के बाहरी क्षेत्रों में पुलिस की सख्ती दिखाई दी, वहीं मध्य क्षेत्र में पुलिस सुस्त रही। कई चौराहों पर पुलिस जवान और अधिकारी छांव में बैठकर टाइम पास करते रहे। कई जगह तो पुलिसकर्मी मोबाइल पर गेम खेल रहे थे। साथ ही जो लोग मास्क लगाकर नहीं घूम रहे थे, उन्हें नगर निगम की गाड़ी मास्क लगाने की समझाइश दे रही थी।